दोस्तों, आज हम बात करेंगे sutshekhar ras के बारे में। और देखिए, sutshekhar ras खासकर पित्त बढ़ जाने की वजह से होने वाले रोग जैसे कि एसिडिटी, hyperacidity, सर का दर्द, पेट दर्द, पेट फूलना, चक्कर आने जैसी समस्या, उल्टी, दस्त, अल्सर, हिचकी आदि ऐसे और भी कई समस्याओं में इसका फायदा जो है वो देखने को मिलता है। दोस्तों, इसके अलावा इसके और भी फायदे हैं जिनके बारे में आगे मैं आपसे बात करूंगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि sutshekhar ras क्लासिकल मेडिसिन है जो लगभग सभी ब्रांड में अवेलेबल है। डाबर, दूध पापेश्वर, baidyanath आदि और भी कंपनियों का ये आता है। आप चाहे तो किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। और दोस्तों देखिए, sutshekhar ras दो तरह का आता है। एक है sutshekhar ras साधारण और दूसरा है sutshekhar ras स्वर्णयुक्त। देखिए, दोनों के ही फायदे और दोनों के ही इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो सेम है, लेकिन जो स्वर्णयुक्त sutshekhar ras है उसमें सोने की भस्म है, जिस कारण इसके फायदे जो हैं वो ज्यादा देखने को मिलते हैं। तो अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो देखिए, जो स्वर्णयुक्त sutshekhar ras है उसमें स्वर्णयुक्त एक्स्ट्रा मिक्स हो जाता है और जो sutshekhar ras साधारण होता है उसमें स्वर्ण भस्म नहीं होता है, बाकी सारी चीजें सेम होती हैं। तो sutshekhar ras स्वर्णयुक्त वाले में स्वर्ण भस्म होगा। उसके अलावा शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, ताम्र भस्म, शंख भस्म, शुद्ध सुहागा, सौंठ, पीपल, दालचीनी, इलायची, नाग केसर, तेजपात, मिर्च, शुद्ध धतूरे के बीज आदि महत्वपूर्ण इंग्रेडिएंट्स से मिलाकर इसे बनाया जाता है। तो दोनों के ही इंग्रेडिएंट्स जो है वो सेम है, सिर्फ स्वर्णयुक्त वाले में स्वर्णयुक्त जो है वो एक्स्ट्रा देखने को मिलता है, बाकी सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स जो है वो सेम होते हैं। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, ये मेनली पित्त दोष नाशक औषधि है और वात दोष में भी इसका काफी बढ़िया असर जो है वो देखने को मिलता है। देखिए, जैसे कि अगर आपको hyperacidity होती है, सीने में जलन होती है, गैस बनती है, उल्टी जैसा लगता है, indigestion की समस्या रहती है, तो उस कंडीशन में ये sutshekhar ras आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकता है। इसके अलावा अगर आपको डकारें आती हैं, खट्टी डकारें आती हैं, पेट में गर्मी आपको महसूस होती है, इसके अलावा पेट में दर्द होना, पतले दस्त लगना, हिचकी आना, बार-बार हिचकी आना, हिचकी रुकती नहीं है, तो उस कंडीशन में भी यह आपके लिए काफी फायदेमंद होता है। इसके अलावा अगर आपको सूखी खांसी चलती है या दमा, इन सब में भी इसका फायदा जो है वो देखने को मिलता है। दोस्तों देखिए, जो स्वर्णयुक्त sutshekhar ras होता है वो दिल और दिमाग के लिए भी काफी फायदेमंद होता है। इसके अलावा सामान्य कमजोरी या चक्कर आने जैसी समस्या में भी स्वर्णयुक्त sutshekhar ras का काफी बढ़िया फायदा जो है वो देखने को मिलता है।
तो इस प्रकार से देखा आपने कि इसके कितने सारे फायदे हैं। दोस्तों अगर बात करें कि आपको इसे कैसे लेना होता है तो देखिए इसकी आप एक से दो टैबलेट सुबह और शाम को ले सकते हो। और देखिए इसे आप शहद के साथ, आंवले के मुरब्बे के साथ या फिर सिंपल पानी के साथ भी ले सकते हो। और दोस्तों इसे आपको खाना खाने के बाद लेना होता है। दोस्तों देखिए डिपेंड करता है कि आपकी प्रॉब्लम कैसी है, तो इसीलिए मैं तो आपको यही कहना चाहूंगा कि इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। दोस्तों इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन बच्चों के लिए नहीं है। और इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे भी इसे ना लें बिना डॉक्टर की सलाह किए बिना। दोस्तों अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं, या अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी sutshekhar ras के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस sutshekhar ras को लेकर तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is jitesh and thank you so much for watching.